सरकारे मदीना दीन की तबलीग कर रहे थे। उमर फारूक को पता लगता है कि मोहम्मद नाम का कोई शख्स आया है। सुना जाता है जो उसे देख लेता है उसी का हो जाता है। उमर फारूक गुस्से में आते हैं और घर से नंगी तलवार लेकर निकलते हैं। कहते हैं आज मोहम्मद मुझे जहां मिल गए मैं उनका सर कलम कर दूंगा, माज़अल्लाह। लेकिन जाते तो हैं सर कलम करने के लिए। जब मेरे हुजूर की बारगाह में पहुंचते हैं उमर, और जब नबी पाक की निगाहें रहमत उमर के चेहरे पे पड़ती हैं तो उमर का ख्याल बदल जाता है। और क्या होता है ये 2 मिनट की गिरे मुलाहिजा करें सभी आशिक़ नबी, तवज्जो। ऐ मुसलमानों तुम जरा सुनो, waqia एक सुनो, इस तरफ ध्यान तो दो। मक्के में एक बशर नाम था जिनका उमर, थे वो बेबाक जवां यानी चालाक जवां, उनसे जुर्रत में बड़ा कोई मक्के में ना था। जोर जब हक्का पड़ा पारा बातिल का चढ़ा, लेके तलवार उमर पहुंचे सरकार के घर, लेके तलवार उमर पहुंचे सरकार के घर। बाहर से जो सदा एक सहाबी ने कहा, हजरत आए हैं उमर बदले हुए हैं तेवर।
नंगी तलवार लिए, देगे दो धार लिए, बोले सरकारे शाह आने दो यहाँ।
बोले सरकारे जाना, उनको आने दो यहां। सरकारे मदीना कहते हैं ये बहुत सारा नजराना मिला है मुझे नबी का सदका, लेकिन पास जो पहुंचे उमर पड़ी आका पे नजर, देखा जो नूरे नबी हाथ से देख गिरी।
बोले सरकारे शाह ऐ उमर आगे बढ़ो, कैसे आए हो कहो, कुछ तुम मुंह से कहो।
सरकारे मदीना कहते हैं ऐ उमर तुम कैसे आए हो कहो, कुछ तो तुम मुंह से कहो। उमर फारूक चेहरा देखने लगते हैं और कुछ नहीं कह पाते हैं, लेकिन कुछ भी वो कह ना सके। गिर गए शर्म से वो, पड़ गए नर्म से वो, पड़ गए नर्म से वो।
और वो आगे बढ़े, कलमे दीन पढ़े, वो मुसलमान हुए, अहले ईमान हुए।
वो मुसलमान हुए, अहले ईमान हुए। उमर फारूक ने कलमा पढ़ा और वापस जब लौट कर आते हैं तो सब सहाबा क्या कहते हैं और उमर फारूक सब सहाबा से क्या कहते हैं, मुलाहिजा कर लें दो मिसरे।
उठाओ हाथ दुआ के लिए जज़ाकल्लाह।
उठा हाथ दुआ के लिए जज़ाकल्लाह।
सुनने की बात बतौर खास उमर फारूक क्या कह रहे हैं कि उठाओ हाथ दुआ के लिए जज़ाकल्लाह, कबूल मैंने किया ला इलाहा इल्लल्लाह, मैंने किया ला इलाहा इल्लल्लाह,
कबूल मैंने किया ला इलाहा इल्लल्लाह, कबूल मैंने किया ला इलाहा इल्लल्लाह, मैंने किया ला इलाहा इल्लल्लाह, मैंने किया ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह।